हाई फ्रेंड्स विल्कम तु मैंते सुचों प्रासिस लोग साथियो आज की वीडियो हम देंगे बोर्ट एंदे श्ट्रीम का पाट टू वीडियो जो इस्टुएंट पाट वन के वीडियो नहीं देखे हैं प्लीज जाटर डिस्किप्शन में लिंक दिये गया है पाट वन क वीडियो देखें उसके बाद पाट वीडियो देखेंगा देखें हम आपको बताया थे इस पीड ऑफ बोल्ट और इस पीड अव्करेंट दोनों मता ते जब आपका याणि नाव की चाल धारा करीशा में क्या होता है जूटेगा और भीप्रीशा में क्या होगा घटेगा क चले साथ एव होो देखते हैं को भीट पर अपके साथ दिया गए है मिसे नाव की चाल धारा की दिशा में होतार कंशा में है थाखेंग घटिया पृँंटर है तता भीप्रीशा में 16 किलोमेटर है तो नाव की चाल में नाव की चाल क्या होगा तो धाड़ा की चाल क्या होगा इन्हीं बोर्ट का फेश्पीड पुछा गया है उसके बाद स्पीड ऑफ करेंट कुछा गया है अभी हम आपको बताया के जिसा में जाएगा तो प्लस करेंगे और बीप्रित में आएगा तो माइनस करेंगे यानि कोशन में दिया गया है वी प्लास सी बड़ाबर बहातर किलोमेटर प्रति गांटा एक चीज़ हम आपको बताया थे आप बोट एंडे स्ट्रीम में आप स्पीड स्पोर्शन को बना सकते हैं आप हमेशा क्या लिखेगा उसके बाद दिया गया है वी माइनस यहीं प्लिप्रिसा में 16 किलोमेटर प्रति गंटा रहता है तो आप से पुछा गया है आप से पुछा गया है इसमें बोट आप 600 कर लिएगा तो दूनों के जोड़ice जोड दिजेए और डों सेक लेड़ करेंड स्पीड निएगा और करेंड लिएगा दोनों के घटाठ संग दों से दिवाजित कर दिजिएगा चली हां पडैक है यहां औरन निकालेगा वोट ओप ऑसिट निकालेगा यानी इसको क्या क और यह कितना एठ नाव किछाल हो जाएगा यानि क्या हो जाएगा सांत जल्में नाव किछाल हो जाएगा और आप से एक और पुछा घया है क्या बता है घटादीजिए क्या किजेगा दिखाई जाए आप हातर मैंनस दट्र मायनस 15-16 आपके खार तो किजेगा आप यह बारे में से छो गीया तको इतना मचेगा चोब और यह देखिए कितना जगा चोब में से एक गया इतना जगा पांच चापन अब अब टा कि जड़े काटिए गया तो कितना आजाएगा याई 28 किलोमेटर प्रति घंटा यानि धारा की चल किया जागा 28 किलोमेटर प्रतिगंटा और सांत जल में नाव की चाल आ जाएगा यह जो है आपका कहने का मतलब क्या आया नाव की चाल आपका आगे कितना चोववारीस कीलोमेटर प्रतिघंदा जुना की चाल जो हैat 24 किलोमेटर प्रतिघंद अ औरस्टर अप्रतिघंदफा की चाल अठाब की 많ा की चाल जो है तक आपको कल के वीडियों बता दिये थे पिछला वाला वीडियों में कि आप कहने का मतलब नाव की चाल कैसे निकाल सकते हैं धाड़ा की चाल कैसे निकाल सकते हैं में सब्सक्राइबे एक चीज़ा और बताएं आप इसको यानि बोट आप नाव की चाल हमेसाथ 200 लैसे भी आपका सबसे जादा जो है ना बोका इस पेड़ी अनों देखते हैं देखियेगा सारे विदर्थी दों मेर जो किया दिये घया है 20 0 अनुम्हें है दो नंबर कोशन देखिएगा नंबर को साथ बोर्ड पर लगाएं किया गया इस नाव की चाल धारा के दिसा में और तालिस किलोमेटर प्रतिगंटा है किसी नाव की धारा के दिसा में यह दारा की चाल इसके बाद थारा के चाल बाड़े किलोमेटर प्रति घंटा है तो विप्री दिसा में नाव की चाल क्या होगी समाइगे न देखिए यहां पर नमद दिखेगा धारा की दिशा में नाव की चाल जिसी तरह भूलेगा तो आप क्या किज़ेगा अलवेज प्लस की यानि वी प्लस आप से पूछा है यादि आपसे पूछा है नाव की चाल क्या होगा या सांत जल में नाव की चाल क्या होगा वह तो पिड कुछ रहा है आप से करें मतलब तर इसको चलिए निकाले कैसे भी बड़ाब इसको कीजेगा आपका जागा आपसे पूछा गया है कोशन में तो बीप्रीट दिसा में विप्रीट में उसकी चाल क्या होगी तो बीप्रीट में क्या करते हैं आपका बोट काया और के लिए बाड़े दिया गया चले गंटा यह कितना जगा चौवीश किलो मिटर प्रति घंटा यह क्या है धाड़ा की चाला आपका विप्रीट दिसा में आगया कभी कभी पूछता यह सांत जल में पांच घंटे में नाव कितनी दुणी ट्रेक करेगी इसका एंसर comment box साथे बिजारती किजेगा डिस्टेंस बरावर क्या होता है इस सब्सक्राइब याद जलमेन नाव 5 घंटे में कितनी दूरी कड़ेगी इसको तो अर। आगे तीन नंबर देखेंगे तीन नंबर पर लग गया है तो आपके बोड पर लग गया हूंगे देखिए तीन नंबर कोशन जोड़ा आपका बोड पर लगया है कि मतलब देखिए का दिया गया है कि आपको सब्सक्राइब के नमबर कोशन था एक नाविक धाड़ा के अनुदीस पांच मिनट में 11 km की गती से दाज के वीपडी एक घंटे में 6 क्लिव मटीसे नाव खेता है लुग जी दिखेगा यानि यानि दिए गया यानि अनुदीस यारी दिए गया है मंध एक नाविक धाड़ा के दिसमें कि एक 방भी किलोमेटरं जो है ना कना अकिलोमीटर जो एन जते है था बहुत है ङृडद कर देह कि एक किलोमीटर पांच मिनिटर पित ते तप है यह आ लेकिन आपको थेहां को समीने स्पीड की जरूरत रहें इस्पीड की जरूरत है तो आप ऐसे किजिएगा एक किलो मेटर जो आशने दीकिंग और पाँच मिनट में है है इसको गow बदल लिजिए क्या कि जग गांटा में बदल लीजिए तो गंटा में बदलेंस बुलिए इस भीड बोला गया है भी दिशा में आपसे कौसर बोला गया चुलिए यह घंटे में आप प्रती घंट अब 3 इतना गया इस पीड जुआ गया चेक किलो मीटर प्रती घंटा आगया चलिए आप से कोशन में क्या पुछा गया है तो थारा का वेग क्या होगा देखेए धारा का वेग क्या होगा क्या दिया गया अब यहां सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं स्धीद उफ एक इस प्रहन के दिशाया मैंने का बुला गरी चाल क्या विटा कि आप ए माइस शे बाट्टि वेगा तो थांट रख यह आप तो शे बाट्टा तू इस वह का टिएगा इन की फीलो मेल्टर प्रती घंटा जो यह तारा की चल्टा तीन किलोमेटर जो प्रति घंटा जो है कि आया धारा की चाला जाएगा इसको नोट कीजिए यहां पर देकिए हम एक चीज़ बताते हैं यहां पर आपका डिस्टेंस दिया गया था टाइंग भी आगया था इसलिए हम लोग क्या किये स्पीड निकाले स्पीड बराबर फ्रम बाड में अना चाहिए अग्वा कोशन हमनों देखते हैं मतलब कि आपके बोड पर लग गया हूंगे एक बार साड़े विदार थी चार नमबर कोशन को पढ़ लिजे अच्छे से कि चार नमबर कोशन क्या दिया गया है चार नमबर कोशन प्रती गंटा और चाल पांच किलो मेंटर क्वाट खेंटा थो बारा के दिसा में पांच घंटे में तरह कि यजुडी क्या होगी विदा हम किसी नाव की शाथ स्थीए थीज़ वूर्ट पर फिस किलोमेटर प्रतिज़ आपTime fps एक का पर 10 रख गांटा आपका पूश्ट का मतलग आप से यहां पर धीया गया है उसके थारा कि चाल गेया का ड़ावर दिया आया आज है दरादेख सब्सक्सकत पांच की लो मीटर प्रतिगंटा तो आप से पूछ थारा के दिसा में पांच गंटे में तैकी गई जोड़ी अच्छा ही ब सिदे तो क्तेटिए वहारा के दिसा में 25 किलो मेंटर प्रतिगंटा मंभे बोली कितना जगाud प्रती घंटहां आप से पूछारा है चलिए चपwno ये गांद और चलिए आपको दिया झाटाइं पांच घंट ate पांच गंटे में पूले दीश्टेंस बनावर फर्मुलाय क्या होथा एस्तृड इंटू टाइम तो पूले स्पीड कीटि कितना है 30 किलो मेटर और पांच में कितना जाएगी 150 पचास किलो मेटर दी चाहिए यहीं क्या होगा आपका तो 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 झाल लुटा जोड देंगे सब्सक्राइब कर देखते हैं अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन दिखिएगा दो नंबर कोशन आपका पांच नंबर कोशान क्या दिया कितने विडियो हो गया कैसि नाव की चाल 25 km प्रति घंटा है और धाडा की चाल 5 मंटर प्रति गंटा है धाडा के बीप्रित काड़ किलो मिटर जाने काड़ी है को आडी में कितना समय लाएगा किसी नाव की चाल किसी नाव की चाल दिया गया है 25 किलोमेटर प्रति घंटा उसके बाद धाड़ा की चाल यह प्रति घंटा और दाटा दिया गया है यह जाने में बीप्रीत में बीप्रीत में यानि क्या करेंगे बी माइनस ती बोले कितना आजाएगा 25 माइनस पांच बोले कितना जाएगा सब्सक्राइगा अब दिया गया करने कमान आपका दिया गया है 60 किलो मिटर जाने में कितना समय लगा बुलीए समय बड़ाबर क्या होता है समय बड़ाबर क्या होता है दूरी बटा चार यानि कितना जना है यहां पर कोशन में दिया रहा था किसी नाव की चाल 25 किलो मेटर प्रतिगंटा है तो बीपरी दिसा में क्या बता थे समान दिसा में नाव की चाल जुटता है और बीपरी दिसा में जोड़ियेगा और बीपरी दिसा में घटा दीजेगा और आपको दिया गया है साथ किलोमेटर जाने में उसको कितना समय लेगा तो समय बढ़ाबर फर्मुल्ला होता है दूरी बटा च्याल दूरी कितना था साथ और चाल कितना था बीस कर्ट दिये कितना गया तीन घंट आगे चलिए अगला को समको छे नंबर देखते हैं कर दूर्म माँ देखेंगे वहां अच्छे बढ़ी केसे बोड़ पर लग गया है पढ़ी एक वर सारी विद्यार की पढ़ी है ते छे नंबर पढ़िएगा पस आपकी नंबर आने में क्या समय लेगा देखिए डिश्टेंस जितना दूरी जाएगा न उतना दूरी आएगा इसाइट किलोमेटर एक नदी में साइट किलोमेटर जाने में और आने में दिया गया है जाने और आने में क्या समय लएगा यदि नाव की चाल 25 किलोमेटर प्रति घंटा और धारा की च यह प्रकॉशन में निकलना है क्या करना कि अब चान में साध्ια किलुमेटर आए रिखतने सलम में समय किलना बोलिए बडाबर क्पर सब्सक्राइब निकालना हbank क्कॉरुमला क्या होता है गळी बडाल यह लुक्ताइब इसको याद रहे हैं याद भी होगा चाल याणि आपको कोश्र में दिया गया है याणि नाव की चाल यानि बोट आप स्पीड दिया गया है 25 किलोमेटर प्रति घंट और और धाड़ा की चाल दिया गया है 5 किलो मीटर्न प्रती कंटा 5 इन आब से पूँछा है करने मतलब आप से पूछ रहा है याँनी साट किलो मीट्र जाने में और 30 किलो मीटर वापश आने में कितना समय लएगा बता यह साथ 2 पूब्डर ज हखा सुनां कि भाड़ा की दिसा में जाएगा और शाथ 3 बालता कि अव्यां एक करेंगे गाला यानि जोड़ीर नंगा साट कि अ मुलिए द्धाड़ा के दिस्वर्ण समित बाफ निचरवाइब पट्चीज प्लॉस प्लॉस या भाल दिसा में गया फिर वापस आया जितना विस्टेश परको एक गलाउट नहीं इस वापस दिस्टे ग्रिलो मेटर दिया गया है और बोला गया वापस आएगा तो वापस आने में क्या करेंगा माइनस कर देंगे यह जो काट दीजिए क्या हो जागा इसको काट दीजिए बाटा बुले कितना हो जागा चलिए इसको काट कितना दो घंटा हो जागा आप पलास इतीन गट भड़ाबर पीशन बहुता को देख लिए लेकिन आपका एंसर कितना है पांच गणटा करेंट आपका एंसर कोई दीकत नहीं है चलिए इसकोशन को थोड़ा एक बड़ा और दिख लिए गया है धारा की चा करते हैं माइनस कर देते हैं वही चीज़ हम किया करना बता एक बार माइनस कर दिया कर दिया चलिए अब रहने देते हैं मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू बाइवाट टेक केर कर दो